Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope guys आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और गाइस मैं आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल गुड कर्मा में। आज की रीडिंग का टॉपिक है चार लोगों के बीच आपको लेकर क्या बातें होती हैं। ओके, चार लोगों के बीच मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या बातें होती हैं, यूनिवर्स प्लीज़ बताएं। टाइमलेस है तो जब मिलेगी तब रेजोनेट करेगी। साथ ही जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है तो आप लड़के हैं लड़की हैं दोनों के साथ रेजोनेट करेगी। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सो प्लीज़ ओपन माइंड होके देखिएगा, जितना रेजोनेट करता है उतना ही रखिए, बाकी का छोड़ दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। इसको मैं ऐसे रख लेती हूँ। ओके गाइस, एक चीज़ बहुत वियर्ड है कि यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स के साथ यहाँ पे डेथ कार्ड आया है, अगर देखेंगे तो सेम है। क्वीन ऑफ सोर्ड्स के साथ क्वीन ऑफ कप आया है, थ्री ऑफ पेंटिकल के साथ थ्री ऑफ सोर्ड्स आया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं चीज़ें अच्छी हो रही हैं, कहीं चीज़ें ख़राब हो रही हैं, वो भी एक सेम पेज पर। मे बी शायद फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है। थ्री ऑफ पेंटिकल को थ्री ऑफ सोर्ड्स ने क्लियरिफाई किया है। ओके, यहाँ पे किंग एंड क्वीन दोनों ही कप्स आए हैं। Guys again five of wands, five of swords. यहाँ कुछ तो सेम चीज़ें चल रही हैं, कुछ तो है ऐसा जो सेम चल रहा है आपकी लाइफ में, जिसको लेके चार लोगों के बीच बातें हो रही हैं। मे बी ऐसा हो सकता है आजकल ना आपको डबल सिक्स डबल सिक्स दिख रहा हो, डबल थ्री डबल थ्री दिख रहा हो, डबल फाइव डबल फाइव दिख रहा हो, ऐसे कुछ हो सकता है कि डबल वन डबल वन दिख रहा है, कुछ सेम चीज़ें आपको दिख रही हो, ऐसा हो सकता है सेम नंबर ऐसे दिख रहे हो, ऐसा हो सकता है। बाकी आपकी लाइफ में या तो कुछ ऐसा चल रहा है कि कहीं लोग सपोर्ट कर रहे हैं, कहीं लोग आपको हर्ट कर रहे हैं, ऐसा हो सकता है। कहीं लोग जो हैं आपको ऐसा व्यक्ति समझ रहे हैं कि भाई आप बहुत केयरिंग है, लविंग है, वहीं आपकी पीठ मुड़ते ही वो आपके बारे में बुराई कर रहे हैं या आपको वो सही नहीं समझते। कुछ ऐसा चल रहा है आपकी लाइफ में, कुछ तो ऐसा हो रहा है। सो, चार लोगों के बीच आपको लेके क्या बातें हो रही है? चार लोगों के बीच आपको लेके बातें यही हो रही हैं कि अब आप एक सक्सेस की तरफ बढ़ रहे हैं। मतलब वो कहते हैं ना कि एक व्यक्ति जो पहले बहुत शोर में था या बहुत स्टक था, जिसको ये था कि भाई समझ नहीं आ रहा कहाँ जाना है, क्या करना है, या जिसको ये था कि भाई ये तो पता है कि प्लान मेरा ये ये है, मतलब एक वो होता है ना कि हम पहले प्लान रेडी करते हैं लेकिन उसको कैसे एग्जीक्यूट करना है वो चीज़ आपको नहीं पता थी, लेकिन अब आपको पता है। साथ ही आप किसी चीज़ का ना एंड कर रहे हो, या तो अपने फियर का एंड कर रहे हो, या फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि रिलेशनशिप ख़त्म कर रहे हो, कोई टॉक्सिक लोग जो थे, जो ग्रुप था, उन सभी को ख़त्म करके आगे बढ़ रहे हो, एक अपनी जर्नी पे निकल रहे हो बहुत चीज़ें छोड़ कर। ओके, और इसमें ना अब आप उन्हीं लोगों को चूज़ कर रहे हैं जिनमें आपको ये दिखता है कि हाँ वो आपके लिए लॉयल है। ओके, ऐसा हो सकता है। या तो अभी तक ना आप बहुत ज़्यादा स्ट्रक थे कि फ्रेंड्स को देखूं या फैमिली को देखूं या करियर में फोकस करूं, जॉब पे फोकस करूं या पार्ट टाइम जो बिजनेस शुरू करना चाहता हूं उस पर फोकस करूं, मतलब बहुत ही ज़्यादा स्टक रहना। लेकिन सडनली आपको ना ये चीज़ हो गई है कि भाई अब मेरा ना गोल क्लियर है, मतलब अब आपको वो चीज़ हो गई है, आपका सेट हो गया है गोल कि मुझे क्या चीज़ अचीव करनी है, माइंड में वो एक क्लियरिटी आ गई है आपके। ओके, या अभी तक जो भी हार्डवर्क था वो सबके साथ किया, लेकिन अब अपनी जर्नी अलग तरीके से तय कर रहे हो और उसकी किसी को भनक नहीं लगने देना, वो चीज़ें हो रही है आपके साथ। साथ ही अब आपके अंदर ना वो भी चीज़ें आ गई हैं कि भाई मुझे किसी पे ट्रस्ट नहीं करना, सेल्फ मेड पर्सन बनना है। मे बी पहले ऐसा था कि सबको साथ लेके चलना है, मुझे सबके साथ आगे बढ़ना है। वो होता है ना कि टीम को लीड करना है, लेकिन टीम का पूरा सपोर्ट है, टीम पूरी साथ है, लेकिन बट अब आप अपनी खुद की इंडिविजुअल पर्सनैलिटी के लिए कुछ कर रहे हो, ऐसा हो सकता है खुद का कि ये मेरा है, ये मैंने अचीव किया है, इसमें मेरा ही हाथ है, इसमें मेरी किसी ने मदद नहीं की है। तो कुछ ना कुछ ऐसा है जो आप खुद के लिए कर रहे हो, खुद से अचीव करना, खुद से क्रिएट करना, उस चीज़ पे आप चल रहे हो। लाइफ में मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ख़त्म हुआ है तो कुछ शुरू भी हुआ है, और जो शुरू हुआ है वो आपने खुद के लिए किया है, खुद से क्रिएट किया है। वो खुद का जो होता है ना कि ये मेरा ओन है, खुद का है, खुद का घर, खुद की गाड़ी, या कोई भी चीज़ में आपकी जीत हो सकती है कि ये मेरी खुद के हार्ड वर्क की है।
वो चीज़ें दिख रही हैं। साथ ही चार लोगों के बीच ना आपकी पर्सनैलिटी को लेके बात हो रही है कि बहुत बोल्ड होते जा रहे हो, स्ट्रेट फॉरवर्ड, क्लियर कट, अपने लिए स्टैंड लेना। शायद पहले ऐसा था कि बहुत चाइल्डिश बिहेव करते थे या हमेशा ये एक्सपेक्ट करते थे कि लोग मेरे साथ जो है ना वो मेरा अच्छा चाहते हैं और वो मेरे अच्छे हैं, इनके साथ मेरे रिलेशन अच्छे हैं, तो मुझे लड़ने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरे लिए लड़ेंगे। I hope आप समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को। तो वो माइंडसेट आपका क्लियर हो गया कि नहीं, जब लड़ाई मेरी है तो मुझे खुद ही लड़नी होगी, उसमें कोई मेरा साथ नहीं देगा, चाहे रिश्ते कितने भी अच्छे क्यों ना हो। तो वो चीज़ आपको समझ आ गई है, तो अब आप किसी पे निर्भर नहीं हो रहे। ओके, अब आपको ये है कि मैं लड़ सकता हूँ, मैं अपने लिए स्टैंड ले सकता हूँ, मैं खुद के लिए इनफ हूँ, वो चीज़ें आप खुद से बोल रहे हैं। सेल्फ लव प्रैक्टिस करना और अपनी कमियों पे अपनी कमियों पे काम करना शुरू कर दिया आपने, जिसकी वजह से ना आप शाइन कर रहे हो एक स्टार की तरह, एक सन की तरह। फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हो, क्योंकि आपको अब ये चीज़ समझ आ गई है, जिन लोगों को अभी तक आपने टाइम दिया, वैल्यू दी, उन्होंने आपकी ही टाइम की वैल्यू नहीं की या आपकी वैल्यू नहीं की। तो अब आपको समझ आ गया है कि कौन आपके लिए रियल है, कौन आपके लिए फेक है। ओके, तो वो माइंडसेट क्लियर हो गया है, जिसकी वजह से ना चार लोग ये बातें कर रहे हैं कि आप चेंज हो गए हैं या आपकी ना जो अभी तलक इम्पोर्टेंस थी चीज़ों को लेके, या मैं कह सकती हूँ कि अभी तलक जिस चीज़ को आप प्रायोरिटी पे रखते थे ना, अब आपने रखना छोड़ दिया है, रखना बंद कर दिया है। जैसे ग्रुप में थे तो आप ग्रुप में ना सबसे ऐसे मिलते थे या ऐसे थे जहाँ पे आप छाए हुए थे, मतलब लोग आपके ना आसपास घूमते थे, आपकी जय जय होती थी, या मैं कहूँ आपको ना बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल इंसान समझते थे। आपको लगता था, ठीक है, कि आप एक ऐसे हैं जो किसी भी ग्रुप में, किसी भी सर्कल में ना मेन है। ओके, ऐसा होता है कि कभी-कभी आपको लगने लग जाता है कि नहीं, अगर हम नहीं रहे ना तो ये चलेगा नहीं, बट रियलिटी क्या हुई कि आपको वो चीज़ समझ आ गई, आपने फेस कर ली वो चीज़ कि नहीं भाई, अगर मैं हट भी जाऊंगा तब भी ये लोग वैसे ही खुश रहेंगे, वैसे ही मस्त रहेंगे, मैं क्यों इन पे टाइम एनर्जी वेस्ट कर रहा हूँ जब ये मेरी वैल्यू नहीं कर रहे। ओके, तो वो वैल्यू समझ आ रही है आपको कि आप गलत लोगों पे अपनी एनर्जी लगा रहे थे या गलत लोगों के साथ ना आप बेवजह का राबता रख रहे थे जिसका कोई मतलब नहीं था, जो कुछ इम्पोर्टेंट नहीं था। ठीक है, तो वो चीज़ें आप में चेंज हुई है और ये चीज़ आपको समझ आई है। ठीक है, ये चीज़ जो है ना कि भाई मुझे अपनी वैल्यू खुद करनी होगी, मुझे अपने लिए स्टैंड खुद लेना होगा, या मुझे ये जो जीत है ना ये मुझे खुद हासिल करनी है, खुद के दम पे हासिल करनी है, मुझे किसी का सपोर्ट नहीं चाहिए। ये चीज़ें आपको समझ आई है, लेकिन चार लोग क्या बातें कर रहे हैं कि ये इंसान बदल गया है या इसकी प्रायोरिटी जो है ना वो बदल गई है।
ठीक है, शाइन कर रहे हो ना, उससे वो चिढ़ रहे हैं, उससे वो जल रहे हैं। कुछ लोग सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ लोग समझ रहे हैं कि ओके जो आप अपना मी टाइम ले रहे हो या जो आप अपनी स्पेस जो क्रिएट कर रहे हो ना वो अच्छी है, क्योंकि आपको कुछ बनना है। तो जो आपकी सोलमेट कह लो या जो आपके लिए अच्छा सोचते हैं ना, वो आपका सपोर्ट कर रहे हैं उस चीज़ में, इसलिए थ्री ऑफ पेंटिकल आया है। बट शायद उसमें भी कुछ लोग हैं जो आपको गिराना चाह रहे हैं, या फिर मैं कह सकती हूँ कि उससे वो हर्ट हैं। ओके, जिस तरीके से आप शाइन कर रहे हो, क्योंकि सेंटर में स्टार आया है और वो भी क्लियरिफाई कर रहा है टेन ऑफ कप्स को। तो जो भी आप क्रिएट किए हो, जो भी कुछ आपने अचीव किया, अपनी फैमिली को दिया है या अपनी फैमिली को क्रेडिट दिया हो उस चीज़ का, या फिर आपकी जो फैमिली जो आप खुश हो रही है, जो फैमिली ग्रो कर रही है, उस चीज़ को देख के ना लोगों को चिढ़ हो रही है, जलन हो रही है। इसलिए कुछ लोग जो है ना आपको इमोशनली फूल बनाना चाह रहे हैं, या वो सोचते हैं कि आप इमोशनल पर्सन हैं, तो वो इमोशनल पर्सन कैसे बैलेंस हो गया। मे बी शायद ऐसा हो सकता है ना कि आप पहले जो है काफ़ी गुस्सा करते थे या आप में ना वो एक पैशन, वो फायर थी, लेकिन अब आप में एक ठहराव है, ठीक है। इमोशनल हो, मूड स्विंग्स आपके होते रहते हैं, लेकिन आपको ठहराव आ गया है, बैलेंस करना आ गया है। तो बेसिकली चार लोग ना आपको लेके बातें कर रहे हैं, कुछ लोग चिढ़ रहे हैं तो वो आपसे जलते हैं, तो कुछ उल्टी सीधी बातें करना कि भाई ये बहुत लड़ाकू है, या इसने गलत तरीके से जीत हासिल की होगी, या ये एक ऐसा बंदा या बंदी है जिसको रिलेशनशिप की वैल्यू नहीं है, या जिसको ये नहीं है कि भाई ग्रुप में सबके साथ मिलके रहना चाहिए। वो चीज़ होती है कि कभी-कभी किसी का पॉइंट ऑफ व्यू अलग होता है, या उसके सोचने समझने की क्षमता अलग है, उन लोगों की अलग है। हर किसी का अपना पर्सपेक्टिव होता है चीज़ों को देखने का। तो शायद आप हमेशा अलग रहे हैं, आर्ग्यूमेंट करने में अब आप माहिर हो गए हैं, जवाब देने में आप माहिर हो गए हैं, क्योंकि यहाँ क्वीन ऑफ स्वोर्ड्स आया हुआ है। तो अब वो क्वीन ऑफ सोर्ड्स किसी से डरती नहीं है, अपने इमोशंस को हाइड करना आ गया है आपको कि आप इमोशनल हो, आपको अटैचमेंट हो रही है, लेकिन आप उसका किसी को फ़ायदा नहीं उठाने दे रहे, या आप उस पर्सन को जाहिर नहीं होने दे रहे कि मुझे आपसे अटैचमेंट हो रही है। मतलब आपको ना अपने इमोशंस पे कंट्रोल करना आ गया है। साथ ही आपकी लाइफ में ना एक ऐसा व्यक्ति आया हो सकता है जो आपका सोलमेट है, जो बिल्कुल आपकी ही तरह है, मतलब जिसके साथ आपको कंप्लीशन जैसा फील होता है। बीच में या सेंटर में देखेंगे तो टेन ऑफ कप की हैप्पी फैमिली है, तो जिसके साथ मिलके आपकी एक फैमिली बन सकती है। तो मे बी शायद ऐसा हो सकता है, इसलिए पीठ पीछे बातें हो रही है, या तो आपकी मैरिज फिक्स हो गई है या अब आप किसी के साथ रिलेशनशिप में आ गए हो जिसके साथ आपको ये चीज़ फील होती है कि, कि हाँ इसके साथ मैं मैरिज कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, इसके साथ मुझे आगे लॉन्ग टर्म तक जाना है इस रिश्ते को लेके, वो वाली चीज़ें हैं। तो आप दुनियादारी पे ना ध्यान नहीं दे रहे, जिसकी वजह से लोग चिढ़ रहे हैं आपसे। ओके, और किसी किसी का दिल टूटा है, किसी किसी की एक्सपेक्टेशन टूटी है, किसी किसी का दिल इस तरीके से टूटा है शायद वो आपको पसंद करते थे लेकिन आपने रिजेक्ट कर दिया, आपने फीलिंग्स उस पर्सन को कन्फेस कर दी है या उस पर्सन ने कर दिया क्योंकि वैलेंटाइंस डे के जो दिन है वो चल रहे हैं, तो मे बी शायद ऐसा हो सकता है। ओके, और देख लेते हैं। किसी की शादी पक्की हो गई हो ऐसा हो सकता है, रिश्ता पक्का हो गया हो, जैसा पार्टनर आप चाहते थे, जैसा लड़का या लड़की आप चाहते थे, आपको फाइनली वैसा पर्सन मिल गया है। ओके, चाहे लव हो चाहे अरेंज हो, कैसे भी, बट मुझे ऐसा लग रहा है। ओके, और किसी किसी का दिल इसलिए टूट गया है, चार लोग इसलिए बातें कर रहे हैं कि आप शायद किसी के साथ रिलेशनशिप में थे, अब उन सब चीज़ों को ख़त्म करके आप मूव ऑन करके आगे बढ़ गए हो, आप दुनियादारी पे ध्यान नहीं दे रहे, अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, ठीक है। और आपको फ़र्क भी नहीं पड़ रहा कि लोग क्या कह रहे हैं क्या बोल रहे हैं, आप मतलब वो दो दो हाथ करने के लिए रेडी हो कि आप कोई बोल के दिखाए मेरे बारे में, वो चीज़ें हैं। किसी चीज़ का एंड भी हुआ है आपकी लाइफ में, मतलब बिल्कुल चेंज होना, ट्रांसफॉर्म होना एकदम से, स्लोइंग डाउन। आपकी लाइफ में ना चेंज बहुत आया है। सेलिब्रेशन, मैंने कहा ना किसी की मैरिज पक्की होना, पास्ट लाइफ में भी आपको आपका सोलमेट मिल गया है। ओके, फ्रेंडलीनेस और यह है वी आर द वर्ल्ड, तो वही चीज़ें हैं। वी आर द वर्ल्ड से वही कहूँगी कि टेन ऑफ कप की जो हैप्पी फैमिली है वो अगेन रिपीट हुआ है कार्ड और गाइडेंस। तो आप शाइन कर रहे हो, आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है, और आप दो दो हाथ करने के लिए रेडी हो, अब आप किसी से डर नहीं रहे हो। तो वही चीज़ को लेकर ना चार लोगों के बीच बातें हो रही है कि आपका ग्रुप सर्कल चेंज हुआ है, आपका ना जिन लोगों के साथ अभी तक आपकी जो वो वाइब है, जो आपका माइंडसेट है, जो मैच करता था, अब शायद उनके साथ ना मैच करना बंद कर दिया है। तो अब आपका ग्रुप सर्कल चेंज हो गया है, आपकी जो चीज़ों को देखने का नज़रिया था वो चेंज हो गया है। इंजॉय कर रहे हो, अपने मी टाइम में इंजॉय कर रहे हो, या फिर मैं कह सकती हूँ कि अब आपके अंदर ना वो चीज़ आ गई है कि भाई भाड़ में जाए दुनिया, क्या करना, क्योंकि यहाँ थ्री ऑफ जो पेंटिकल है वो रिपीट हुआ है। तो अब आप वो गिने चुने लोगों के साथ ही अच्छा टाइम स्पेंड करना पसंद कर रहे हैं। आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आ रही है, ये इंजॉयमेंट आ रहा है और सेलिब्रेशन का मौका जो मैंने बोला किसी की मैरिज वगैरह फिक्स हो गई हो, ऐसा हो सकता है। किसी को फाइनली उसका सोलमेट मिल गया है। पास्ट लाइफ से भी मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको ना वो लोग शायद रिकनेक्ट कर रहे हैं जिनके साथ ना आपका बिल्कुल ही कनेक्शन कट गया था। यहाँ पे मुझे वो वाली चीज़ें लग रही हैं। तो उस चीज़ को लेके भी बातें हो रही है कि भाई ये कहाँ से वो लोग आ गए जो इनसे अब तक कांटेक्ट नहीं रख रहे थे। वही चीज़ हो गई कि आपने कुछ ऐसा अचीव किया है खुद से, खुद से क्रिएट करना, खुद से अपनी लेगेसी क्रिएट करना, जिसकी वजह से ना लोग खुद ब खुद आपके साथ कनेक्ट कर रहे हैं। ओके, ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसा अचीव करना, एक अच्छे इन्फ्लुएंसर हो सकते हो, बैंक में जॉब किया हो, गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन होना, या आपने खुद का बिजनेस शुरू किया हो, ऐसा हो सकता है। ओके, तो जिसकी वजह से ना लोगों को हैरानगी हो रही है कि भाई आप कैसे इतना आगे बढ़ गए। ओके, लोग आपके साथ कोलैब करना चाहते हैं, लोग आपके साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं, लोग आपके साथ कनेक्ट करना चाहते हैं। तो चार लोगों की सोच वैसे भी बदल रही है। शायद आपकी स्पीड ना उतनी हाई नहीं थी। अगर देखेंगे ना तो तीनों ही कार्ड्स ना आगे बढ़ने को रिप्रेजेंट करते हैं कि आगे स्टेप लेना, आगे मूव करना, ठीक है। डेथ कार्ड से भी ये है कि अब जो चीज़ थी एंड हो गई, अब आगे बढ़ो, एंडिंग के साथ न्यू बिगनिंग। स्लोइंग डाउन भी यही बताता है कि भाई आगे एक अच्छे तरीके से बढ़ो, एक आराम से, एक ठहराव के साथ बढ़ते जाओ, ठीक है। अपनी स्पीड मत रोको, लेकिन हाँ एक बैलेंस के साथ चलो। और यहाँ भी यही है, तो वही चीज़ मुझे दिख रही है कि आपकी लाइफ में ना अब एक ऐसी जर्नी शुरू हुई है या अब उस जर्नी का जो है फल मिल रहा है, जिसकी वजह से ना चार लोगों के बीच ना केवल बातें हो रही हैं बल्कि वो आपकी खुशियों में खुश भी हैं, कुछ जलने वाले जल भी रहे हैं और कुछ लोग आपके साथ कनेक्ट करना चाह रहे हैं। बेसिकली यही चीज़ें निकल के आ रही हैं, क्योंकि स्टार है, वो कहते हैं ना कि हीरे को तराशने में टाइम लग गया। ओके, तो शायद पहले वो कोयला समझ गई ना, कोयले की खदान से ही निकलते हैं, तो लोग कोयला समझ के ना लोग आपको वैल्यू नहीं कर रहे थे या आप पे उतना ध्यान नहीं था। लेकिन जब आप शाइन कर रहे हो, जब आप एक एक्चुअल हीरे की तरह बाहर आ रहे हो ना, तो लोगों को आपकी वैल्यू समझ आ रही है और अब उन्हें लग रहा है कि भाई इस इंसान को हमने पहले क्यों नहीं देखा, या इस इंसान में इतनी काबिलियत थी कि ये इस तरीके से शाइन कर रहा है। तो वही चीज़ें हैं कि सोच बदल रही है चार लोगों के बीच, बात का कारण भी यही है। ओके, सो या गाइज मुझे यही दिख रहा है। अब कुछ गाइडेंस भी ले ली जाए आपके लिए। रिट्रीट एंड रिचार्ज, अब आप रिचार्ज हो रहे हैं। ओके, हर्मिट का कार्ड आया है, तो आपने सेल्फ लव बहुत प्रैक्टिस की है या अपने अंदर जो भी आपकी कमियां थी ना उन पे बहुत काम किया है खुद से। अपने परसेप्शन में चेंज ला रहे हो आप, ठीक है। अभी तक जिस तरीके से आप देखते थे चीज़ों को, जिस तरीके से समझते थे, अब आप चेंज ला रहे हो अपने अंदर, ठीक है। चूज़ your path, अपने पाथ को चूज़ कर रहे हो।
या अब आप अपने पाथ को समझ चुके हो कि हाँ मुझे क्या करना है, किस तरीके से बढ़ना है। फील लव्ड एंड कंफर्ट अपने अंदर ना एक अर्थ मदर का कार्ड आया है तो अपने अंदर वो कंफर्ट, वो चीज़ें लेके आ रहे हो, ग्राउंडिंग हो रही है आपकी। कनेक्ट विद योर इमोशन, अपने इमोशंस के साथ आप कनेक्ट कर रहे हैं। मे बी ऐसा हो सकता है उन लोगों के साथ आप अच्छे से कनेक्ट कर पा रहे हैं आप जिनके साथ शायद आप पहले नहीं कनेक्ट कर पा रहे थे। वही है कि पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो गया है आपका, ठीक है, चीज़ों को देखने का, या आपको चेंज कर लेना चाहिए। सो या गाइज मुझे यही दिख रहा है। अगर मैं आपकी बर्थ डेट की बात करूँ, छः पंद्रह चौबीस हो सकती है, आठ सत्रह छब्बीस, तीन बारह इक्कीस, पाँच चौदह तेईस हो सकती है, दो ग्यारह बीस हो सकती है, नौ अठारह सत्ताईस, दस उन्नीस अट्ठाईस, यही मुझे बर्थ डेट दिख रही है। अगर मैं बर्थ मंथ की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे फरवरी, मार्च, मई, जून और यहाँ पे अक्टूबर दिख रहा है और सितंबर, यही मुझे बर्थ मंथ दिख रहे हैं। जो बर्थ मंथ और बर्थ डेट मैंने बताई है, अगर वो रेजोनेट नहीं करती, स्टिल रीडिंग रेजोनेट करेगी। ज़ोडिएक साइन की बात की जाए तो यहाँ फायर साइन है, एयर साइन है, वाटर साइन है और अर्थ साइन भी है। तो ज़ोडिएक साइन यहाँ सारे ही मौजूद हैं, स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन नहीं बताऊंगी। या गाइज आई होप रीडिंग अच्छी लगी हो, रेजोनेट की हो की हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर देना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना रीडिंग कैसी लगी। मैं मिलूँगी नेक्स्ट रीडिंग के साथ, तब तक के लिए बाय।